वेलकम दोस्तों कैसे हो आप लोग बढ़े हैं अग्दम देर दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ Grand Central Park ये पार्क न्यू ओपन हुआ है थाना के बेश्ट में तो काफी बढ़े हैं ये पार्क है इसी के बारे में आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ बताने वाला हूँ तो वीडियो में इंट तक बने रहे हैं काफी डीटियल से यहां का वीडियो मैंने बढ़ाया है आप लोगों के लिए वीडियो के स्टार्टिंग में एक फटाफट लुक मैं आप लोगों को अंदर का दिखा रहा हूँ यही सब मैं आप लोगों को डीटियल से दिखाने वाला हूँ यहाँ पर देखिए आपको टिकेट के लिए कुछ इस तरीके से लाइन लगाना पड़ सकता है अगर आप विकेंड में आते हैं और यहाँ से अंदर जाना है अगर आप कुछ लेकर आते हैं खाने के लिए पीने के लिए वो अंदर अलाउड नहीं है टिकट काउंटर के पास आपको एक ये डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा जो कि टिकट प्राइज यहां का टाइमिंग सब कुछ आपको बताता हुआ और एक ऐसा यह प्रिंट देखने के लिए मिलेगा आप वीडियो को रोक कर यहां का टिकट प्राइज यहां का टाइमिंग सब कुछ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मुझे टिकट मिला टिकट चेक होने के बाद जब मैं अंदर इंटरी लिया तो कुछ इस तरीके से मुझे देखने के लिए मिला यहाँ पर चोटे बच्चों को देखिए इतना जादा वो खुश हो रहे हैं अंदर की तरफ जाने के लिए यहाँ पर एक्टिविटीज को इंजॉय करने के लिए तो आप भी आईए अपने फेमिली के साथ काफी जादा आप यहाँ पर इंजॉय करेंगे जो साइड में आप अमारत देख रहे हैं इसके अंदर पारिकिंग की सुधा है 2 भीलर, 4 भीलर की सुधा यहाँ पर दिया गया है 2 भीलर का 20 रूपया ले रहे हैं 4 भीलर का 40 रूपया यहां पर देखे यह पहला एक्टिविटीज रहा तो एक एक करके मैं यहां का जितना भी एक्टिविटीज है यहां पर जितने भी पॉइंट है सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ वीडियो में अंट तक पने रहें प्यारे दोस्तों इस पॉइंट का नाम है ट्री हाउस तो यहां पर देखे चुटे बच्चे कितने ज़्यादा इंज्वाई करते हुए जैसा जैसा आप आगे बढ़ते जाएंगे आपको कुछी इस तरीके से एरो का निसान देखने के लिए मिलेगा उसकी मदद से आप सभी लोकेसिनों पर काफी आसानी से आगे तक बने रहें प्यारे दोस्तो एक एक करके सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ तकरीबन ये 20 एकड में फैला हुआ है निवर्क स्टाइल में इस पार्क को डिजाइन किया गया है तो काफी बढ़िया ये पार्क है इस पार्क का टिकट प्राइज कु की 20 रुपया अब विकेंड में 30 रुपया ये देखें यहां पर आपको चैस खेल सकते हैं कुछ इस तरीके से इसी मेहने 9 फरवरी 2024 को इस पार्क का ग्रेंड ओपनिंग कराए गया हमारे महराश्टा के सीम एकनात सिंदे जी के द्वारा काफी बढ़िया ये पार्क है यहा लाइप म्यूजिक होता है जो अभी यहां पर तैयारी करते हुए आगे जा रहा हूँ दोस्तों जहां पर बच्चों का गेमिंग जून बना हुआ है उसे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा यहां पर देखे एक बंदा बैठा हुआ है जो अपना म्यूजिक सिस्टम यहां पर सिट करते हुए बहुत ही बढ़ी हैं वो गाना गाते हैं आगे मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाऊंगा म्यूजिक तो नहीं सुना पाऊंगा क्योंकि कॉप्पी राइट लग जाएगा प्यारे दोस्तों तो इस होजा से सिरिफ मैं आगे आप लोगों को थोड़ आने के लिए दो गेट है प्यारे दोस्तों दोनों गेटों पे दो दो काउंटर बने हुए हैं टिकट के लिए पर उन्होंने इतना एक्सपेट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा क्राउड आएगा मैंने देखा करीब 200-300 मीटर तक के लंबे लंबे दोनों ही काउंटरों पर लाइन लग चुका था आगे मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाऊंगा वो लाइन भी इस पार्क को देखिए कितना बढ़िया इसे बनाया गया है आप लोगों के लिए तो आप लोग यहां पर आईए विजिट करिये काफी बेश्ट पॉइंट है प्यारे दोस्तो सोसल मीडिया का जमाना है दोस्तो तो इस ओजा से इस पार्क के बारे में जिसको भी पता चल रहा था सब आते ही जा रहे थे मैं यहां पर 11 फरवरी साम को 4 बज़े आया हुआ था और 9 फरवरी को इस पार्क का ग्रेंड ओपनिंग हुआ है तो आगे अभी मैं आप लोगों कराउड दिखाऊंगा इतना जादा लोग यहां पर आये हुए थे क्योंकि जिस दिन ओपन हुआ उसके दिन का ही बीडियो अदर्स और भी बीडियो बना बना कर लोग इटूब हो गया इस्टाग्राम हो गया फेस्बूक हो गया अपलोड कर रहे हैं जैसा जैसा लोगों क स्लाइड पर दोस्तो इस लोकेशन की दूरी अगर आप अपने घर से देखना चाते हैं तो गूगल मैप में टाइप करें ग्रेंड सेंटरल पार्क आपको पता चल जाएगा कि आपके घर से कितनी दूरी पर ये पार्क है अगर नियर है आप थाना के आसपास रहते हैं तो तो इस पार्क को जरूर विजिट करें, काफी बढ़ियां इस पार्क को बनाये गए है, आप लोगों के लिए इसे आकर आप विजिट करें, इसका फूल एडरेस, डीटियल, टाइमिंग, सब कुछ मैं नीचे लिख कर मिंसेंट कर दूँगा, आप लोग उसे भी देख कर यह दोस्तों, उसी गेट से जब आप अंदर की तरफ आएंगे, लगबख 500 मीटर आपको अंदर आना है, तो ये आलिसान पार्क आपको देखने के लिए मिलेगा, जगे जगे पे आपको गाड देखने के लिए मिलेंगे, अगर नहीं समझ में आ रहा है, तो आप गाड से पू अपन होता है, और 11 बजे ये बंद कर दिया जाता है, वापस से आपको 1 बजे ओपन होगा, और रात को 9 बजे तक ये ओपन रहता है, दोस्तों, यहां पर वीडियो बनाने के लिए कोई रोक टोक नहीं था, तो मैं थोड़ा सा सीख रहा था किस तरीके से वीडियो बनाया तो बस केमरा आउन करकर छोड़ देता हूं, मौल हो गया, सौपिंग मार्कीट हो गया, उसके बाद वो अपलोड कर देता हूं, यहां पर देखिए चुड़े चुड़े बच्चे किस तरीके से उपर की तरफ आते हुए, तो काफी कुछ यहां पर एक्टिविटीज बच् यहां पर मैं भरपूर कोशिस कर रहा हूं कि कितना बेश्ट मैं आप लोगों को यहां का दिखा सकूं, दोस्तों आप लोग कमेंड करके बताएगा कि यह वीडियो अच्छा बना है कि नहीं बना है, और कैसा मुझे वीडियो बनाना है, आप लोग ही मुझे सपोर्ट यह प्यारे दोस्तों जो मेरे अपने भी है, वो सपोर्ट नहीं करते हैं, वहां यह जरूर वो देखते रहते हैं कि कहीं मेरा यट्यूब चैनल चलना जाए, व्यूज जना आने लगे, इस पे नजर उनकी बरूबर रहती है, पर यह उनसे यह नहीं होता है कि वो मुझे जैसा भी मुझे जम रहा है, बना पा रहा हूं, वो बना कर आप लोगों तक अपलोड करके पहुचा रहा हूं, अगर यह वीडियो आप लोगों तक पहुच रहा तो फिलीज आप लोग मुझे सपोर्ट करें, बस इतना ही करना है प्यारे दोस्तों कि इस चैनल को सब्सक् आप लोग जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे तो पॉसिबल नहीं है यहाँ पर देखिए चोटे बच्चे कुछ इस तरीके से उपर की तरफ जाते हुए आप अपने चोटे बच्चों को काफी जादा यहाँ पर लाकर इंजॉय करा सकते हैं पर आपको अपने बच्चों पर ध्यान रखना है नहीं तो वो गिर के उनको चोट भी लग सकता है यहाँ पर देखिए कुछी तरीके से जूले लगे हुए हैं इन जूलों को उपर बैठा कर आप अपने चोटे बच्चों को इंजॉय कराईए एके करके सभी पॉइंट मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ यहाँ पर देखिए जिम के रिलेडिव काफी सारे एक्सेसरी जहाँ पर लगे हुए हैं तो अगर आप यहाँ पर मॉर्निंग में आते हैं तो वाकिंग कर सकेंगे यहाँ पर जिम में एक्सेसाइज कर सकेंगे तो काफी कुछ है यह जो पार्क है प्यारे दोस्तों इसके चारों तरफ काफी आलिसान टाफर बनके रेड़ी हैं कुछ अभी बन रहे हैं तो वहाँ पर जो लोग रहते हैं वो इस पार को यहाँ पर विजिट कर सकते हैं डेली आप यहाँ पर डेली आना चाहते हैं अगर आप यहाँ के नियर के हैं तो यहाँ का मंथली पास भी है जिसे आप यहाँ पर एक बार पर चेस करेंगे तो पूरा थोड़ा सा अभी मैं आप लोगों को सुनाओंगा और यहां पर देखिए छोटे बच्चे किस तरीके से यहां पर सलाइड होते हुए थोड़ा सा जैसा कि मैंने आपको कहा आप अपने बच्चों का ध्यान रखिए नहीं तो गिर सकते हैं उनको चोट लग सकती है देखिए क कुछी तरीके से चोटे बच्चे यहां पर इंजॉय करते हुए काफी कुछ यहां पर एक्टिविटीज है तो यही सब एक्टिविटीज चोटे बच्चे यहां पर इंजॉय कर सकेंगे पड़ों को देखिए कुछ इस तरीके से यहां पर इंजॉय करते हुए तो यहां पर कुछ इस तरीके से वीडियो बनाने की कोशिस कर रहा था कुछ नए नए इस्टाइल यहां पर ट्राइ कर रहा था काफी जादा मज़ा आया काफी बड़ा यह पार्क है 20 एकर में यह फैला हुआ पार्क है तो कुछ लोग अराम करते हुए, कुछ लोग यहां पर टहलते हुए, बहुत ही बड़ा है, इस्पेस की कोई कमी नहीं है, चार हिसों में अलग-अलग डिवाइड है, सभी पॉइंटों के नाम है यहां पर, यह देखें वाकिंग के लिए कितना बढ़ियां यहां पर बना फोटोग्राफी के लिए बहुत ही बेश्ट पॉइंट है, यह आपके ठाने में, यह देखें कुछ इस तरीके से आप चलते रहेंगे, यहां से जब मैं बाहर की तरफ निकला, तो यहां पर एक चाइनीज गार्डन था, एक जापान गार्डन था, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, यह देखिए रहा, चाइनीज गार्डन इसके अंदर जब आप आएंगे कुछ इस तरीके से, यहां पर यह पॉइंट बनाये गया है, तो काफी बेश्ट यह पार्ख है, जब यहां पर आप आएंगे, तो आपका दिल एकदम ही खुस होने वाला है, बड जादा डीटिल में मैं आप लोगों को नहीं बता पाऊंगा, प्यारे दोस्तों, दो ही दिन हुआ था, इस पार्ख को ओपन हुए, यहां के बारे में मुझे जादा नहीं पता है, प्यारे दोस्तों, तो अगर कुछ गलत बता दो, तो थोड़ा आप लोग एक्सेब्प कर लीजिएगा समझ लीजिएगा मुझे यहां के बारे में नहीं पता है यह कि हाउस बनाया गया है जहां पर आप बैट गए काफी बढ़िया फोटोग्राफी कर सकेंगे तो काफी अलग-अलग ऐसे थिम गारडन यह बनाया गया है जहां पर आप आकर रील तो काफी बढ़िया बना सकते हैं यहां पर एक ब्रीज है वो ब्रीज का भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों अगर आपके पास समय कम है तो आप साम को चार बज़े के बाद यहां पर आएए आपको यहां पर डे का भी नजारा मिल जाएगा और जैसे ही यहां पर रात होगी तो उसका भी नजारा आपको मिल जाएगा साथ बज़े के बाद यहां पर लाइड चालू कर दिया जाता है जो अलग ही काफी बढ़िया नजारा आपको देखने के लिए हर पॉइंट में मिलेगा तो आपको डे नाइड दोनों ही देखने के लिए मिल जाएगा तो चार बज़े के बाद अगर आप आते हैं यहां पर देखिए यह जो दिखा रहो यह जापान गाडन है प्यारे दोस्तों तो कुछ इस तरीके से अलग अलग यहां पर बनाया गया है काफी खुबसूरत, काफी बीटिफूल इस पार्क को बनाया गया है तो प्यारे दोस्तों आईए विजिट करीए अगर आप यहां पर रहते हैं नियर में पोसिबल है तो इस लोकेशन को आप विजिट कर सकते हैं अगर मेरी माने तो यहां से अगर 40-50 किलो मीटर की दूरी पर भी आप रहते हैं तो इस पार को आपको जरूर विजिट करना चाहिए यहां पर एक क्यूर सा प्यारा सा बच्चा था इस हाउस का यहां पर डीटेल दिया गया है वहीं पर वो बैठा हुआ था तो यह जब मैं आप लोगों को दिखा रहा था तो उसे वो हाथों से कवर कर रहा था नहीं दिखाने दे रहा था और ना किसी को आने जाने दे रहा था बहुत ही प्यारा सा क्यूर सा बच्चा था वो भी यहां पर आकर काफी ज़्यादा खुस हो रहा था यह जो है जापान गार्डन है जैसा कि यहाँ पर देखिए लोगों लगा हुआ है जितने भी यहाँ पर पॉइंट है सभी पॉइंट के नाम यहाँ पर दिये गए हैं अगर आपको जानने में इंटरेस्ट है तो वो सभी पॉइंटों को नाम के साथ आप जान सकेंगे सा फाउंट लगा हुआ है जैसा कि मैंने आप लोगों को पीछे ही बताया है कि कुछ नया मैं अच्छे तरीके से वीडियो बनाकर अपलोड करने की कोशिस यहाँ पर कर रहा था करीब मैं दो घंटा दस मियट का वीडियो यहाँ पर मैंने बनाया था दो दिन से एडिट कर करते करते कुछ 32 मियर तक लाकर पहुचाया हूँ इतना बेस्ट पॉइंट है प्यारे दोस्तों एक भी पॉइंट मैं मिसिंग नहीं करना चाहता था इस पार्क को पूरे डीटिल के साथ आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ जो पॉसिबल है यहाँ के नेर के हैं वो तो वीडियो के माद भी हम से देखें कि कितना बेस्ट पार्क यहाँ पर बनाया गया है इस पॉइंट को देखें कितना बेस्ट बनाया गया है छोड़े छोड़े यहाँ पर फॉइंट लगाया गया है इस पॉइंट को देखें इस पॉइंट का भी नाम है अभी याद नहीं आ रहा है आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इस पॉइंट में जब दिन ढल जाता है लाइट चालू होती है प्यारे दोस्तों तो उसका अलग ही वियू रहता है वो भी मैं आगे आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों ये लोकेशन हमारे भीमंडी के बहुत ही करीब ह है क्या है प्यारे दोस्तों इस रोड पे ट्राफिक बहुत ही जादा होता है यह थाने भिमंडी ओल्ड रोड है आप अगर भिमंडी के कल्यान नाके के सैट से जाएंगे तो आपको पहले धावन नाका आएगा उसके बाद अंजूर फाटक फिर कसेली फिर उसका थोड़ा सा आगे जाएंगे तो एक नदी आएगा नदी को क्रॉस करने के बाद जो पहला सरकल आता है जहां पर सिंगल लगा हुआ है उसी के राइड साइट में आपको जाना है आलकम रोड है उसी रोड से होते हुए आप निकल जाएंगे वोल्सेट रोड पे निकलेंगे राइड सा वीडियो काफी बड़ा हो गया है, reason मैंने आप लोगों को पीछे ही बता दिया है, प्यारे दोस्तों, इस पार्क के सभी हिस्सों को मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ था, डीटियल से, तो इसलिए वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया है, और आप लोगों को जैसा पॉइंट का जो नाम था, वो भी मैंने आप लोगों को दिखाया, और यहां से यह पॉइंट मैं आप लोगों को दिखाता हुआ, तो फोटोग्राफी के लिए काफी बेस्ट लोकेशन है, प्यारे दोस्तों, अगर आप यहां पर आते हैं, अपने सोसल मीडिया के लिए, क उसके अंदर आपको बोटिंग की भी सुबधा मिलने वाला है, पर अभी फिलहाल नहीं चालो, उसके अंदर पानी कम है, यहां पर एक गार्ड थे, उनसे मैंने पूछा तो वो बता रहे थे, बहुत ही जल्द बोटिंग की भी सुबधा यहां पर अलेबल होने वाले है, य जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि बोटिंग की भी यहां पर सुबधा होने वाला है, अदर्स और भी कुछ काम यहां के पेंडिंग है, वो दीरे दीरे करके सब केलियर होंगे, और भी बढ़ियां तरीके से आपको यह पार्क देखने के लिए मिलेगा, एक चीज़ जो मै यहां पर मिसिंग किया, यहां पर फूड कोट अभी अलेबल नहीं है, जहां पर पार्किंग का सुबधा था, वहां पर कुछ स्पेस था, जो काम चालू था, मुझे लग रहा है, वहां पर ही फूड कोट के लिए स्पेस बनाते हुए, यह हो सकता है, कुछ और वहां पर ब बनाना चाहिए कि जो यहां पर आए वो अपना खापी सके इस बिरीज को देखिए पहरे दोस्तों कितना अलिसान कितना बढ़िया इसे बनाया गया है जैसे यहां पर दिन ढलेगा रात होगी तो उसका व्यू अलग रहेगा वो भी मैं आगे आप लोगों को दिखाने वाला ह जाता है और खाने पीने के लिए बेपर बिस्किट कुछ भी अंदर अलाओ नहीं है पहरे दोस्तों क्योंकि उससे यहां पर गंदगी होगी और भी कई रिजन है तो इसलिए अंदर नहीं लाने देते हैं यहां पर देखिए बढ़िया सा यहां पर दो फाउंट आपको दे ले सकते हैं यहां पर यह देखिए यह बोट यहां पर अलेवल है इस बोट को बहुत ही जल्द यहां पर चालू करने वाले हैं ऐसा यहां के गाड़ बता रहे थे दोस्तों इस लेक के साइड साइड में बैटने के लिए बना हुआ है तो अगर आप यहां पर आ रहे हैं त पानी के अंदर हाथ ना डालिये उसके अंदर ना जाये प्यारे दोस्तों जो मैंने यहां पर देखा वो मैं आप लोगों के साथ सेर कर रहा हूँ यहाँ पर guard भी थे वो भी मना कर रहे थे पर लोग नहीं सुन रहे थे पानी के अंदर जा जाके हाथ डाल रहे थे वो इसलिए मना कर रहे प्यारे दोस्तों यह जो found चल रहा है यहाँ पर जो light है इसी पानी के अंदर से connection किया गया है तो कभी आपको short circuit लग सकता है आपको power ल level थे वो रोक रहे थे पर बहुत से लोग ऐसे भी थे वो सुनने को तैयार नहीं थे तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आप जा रहे तो reason यहीं प्यारे दोस्तों इसलिए वो रोक रहे थे लेक में नहीं जाने दे रहे थे यही reason है पर यहाँ के लोग ऐसा समझ रहे थे कि कुछ और रिजन है तो यहां पर देखिए एक छोटा सबच्चा कितना ज़्यादा इंज्वाइग करता हुआ सभी एंगलों से आपको लेक दिखाता हुआ मैं आगे हूं बिरिज के पास बिरिज के पास आपको ये बोड़ दिख जाएगा यहीं से आप एकजिट भी ले सकते हैं इंटर भी हो सकते हैं दोनों ही साइट से कुछ इस तरीके से exit enter के लिए बना हुआ है यह मैं इस साइट से जाता हुआ देखिए कुछ इस तरीके से सीड़ी बना हुआ है जैसे आप चड़ते जाएंगे और दोनों ही साइट का मैं view आप लोगों को दिखाने वाला हूँ काफी beautiful यहां से यहां का ल पॉइंट कुछ इस तरीके से दिखता हुआ यह साइट में waterfall भी है वो भी आगे चलके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और यह मैं उपर की तरफ जाता हुआ चोटे बच्चों को देखिए कितना ज्यादा enjoy करते हुए यह उपर से कुछ इस तरीके से लेक दिखता हुआ अगर आप यहां पर आ रहे हैं तो यह सबी पॉइंट आप जरूर बिजिट करिए आपको काफी ज़्यादा मज़ा आएगा सबसे बेस्ट पॉइंट इस पार का मुझे यह बिरिज़ी दिखा जहां पर लोग आकर काफी बढ़ें बड़ें बड़ें फोतोग्राफी करते ह हुए और यहां पर काफी ज़्यादा इंज्वाय करते हुए यह उपर से कुछ इस तरीके से लेक का मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ इसी के अंदर बहुत ही जल्द बोटिंग की भी सुगदा देने वाले हैं ऐसा यह बोल रहे थे तो अगर बोटिंग का होगे तो का कुछ इस तरीके से पार्क दिखता हुआ इस बिरीज के ऊपर लाश्ट में कुछ इस तरीके से पॉइंट बनाये गया है यहां पर आप आकर इस पार का काफी बढ़िया से व्यू ले सकेंगे एक साइड से देखे कुछ इस तरीके से यहां पर दिखता हुआ दोनों ही साइ दिखता हुआ यह दूसरे पॉइंट से मैं आप लोगों को दिखाता हुआ तो उपर के जो लाश्ट में पॉइंट बने हुए वहां से काफी बढ़ियां वियू आपको इस पार का देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यहां पर देखिए बना हुआ है वाटरफॉल काफी बढ पने वाले काफी बढ़ियां इसे डिजाइन किया गया है प्यारे दोस्तों बनाया गया है देखिए वाटरफॉल से यह पानी बहता हुआ यह जाता हुआ बिरिज के पास तो इसी साइड से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ बिरिज के ओपर से यह वाटरफॉल नहीं दिखेंगे यह बीड तो देखिए यहां पर यह चोटे बच्चों को देखे काफी स्टाइलिस है फोटू खिचाते हुए अभी मैं आगे की तरफ जाता हुआ इस साइड में भी एक गेट है प्यारे दोस्तों जहां से लोग अंदर की तरफ आ रहे थे यहां से देखिए कि लोगों को थोड़ा सा दिखाने वाला हूँ वीडियो में इंतक बने रहिए उस तो इस पॉइंट का नाम है फ्लोरा ट्रिलस तो इस पॉइंट को मैंने पीछे आप लोगों को दिखाया है वापस से थोड़ा सा आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि दूसरे साइड से कुछ इस तरीके से पॉइंट बना हुआ है तो यह सब पॉइंट आप यहां पर जब आकर देखेंगे लाइड चालू होने के बाद कुछ अलग ही वियू रहता है उसके पहले का अलग ही वियू रहता है तो वो सब अगर आपको दोनों एक साथ इंजॉय करना है तो आप आई कुछ इस तरीके से लाइड चालू हो चुका है और भी थोड़ा सा दिन ढलने दीजिए तो और भी यहां का वियू अच्छा आपको देखने के लिए मिलेगा आगे मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाने वाला हूँ यहां पर मुझे कई तरीके के ट्री प्लांट दिख में गेट से जब आप अंदर की तरफ आएंगे तो इस पॉइंट को ही पहले आप विजिट कर सकेंगे इसे मैं लाश्ट में विजिट कर रहा हूँ यहां पर आप आकर उपर से इस पार्क के चारो तरफ का वियू ले सकेंगे पर यहां पर बड़े बड़े पेड़ पोदे हैं तो उस होजा से अच्छे से कीलियर पूरा नहीं दिख रहा है यहां पर देखिए यहां से कुछी तरीके से आप देख सकेंगे तो काफी बड़े इस पॉइंट को बनाया गया है यहां पर सीनिर सिटीजन के लिए इस वहकल का इंतिजाम किया गया है कि कोई पार्क काफ इंज़ाय करते हुए सौंग को मैं आप लोगों को सुना नहीं सकूंगा क्योंकि कापी राइट लग जाएगा प्यारे दोस्तों यहां पर देखिए कुछी तरीके से यह सभी यहां पर प्लांट किये गये है एके करके मैं आप लोगों को दिखाता हुआ वापस से यह मैं इस पॉन्ट पे अभी यहां पर ղाइन लग चुका है देखिए कितना ज्यादा क्राउड है और यह बाहर का तो देखिए प्यारे दोस्तों अंदर आने के लिए टिकट के लिए यह यहां पर लाइन लगा हुआ है जहां से मैं स्टार्ट किया बाहर का दिखाने के लिए औ यहां पर लाइन लग चुका था मैं सिर्फ हैरान इस बात से हूं कि अभी दो ही दिन हुआ है इसे ओपन हुए जब मैं यहां पर गया हुआ था और दो ही दिन में यह इतना वाइरल हो गया है कि लोग यहां पर आते ही जा रहे थे यहां पर देखे जब लाइड चालू होता ह तो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा और भी थोड़ा जब दिन ढ़लेगा पुरा रात होगी तो और भी बढ़िया यहां का व्यू देखने के लिए आपको मिलेगा वो भी थोड़ा सा आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा अभी एक एक करके यहां पर लाइड चालू हो रहा है तो कुछ इस तरीके से सभी पॉइंड को आप देख सकेंगे यह रात के नौ बज़े तक ही ओपन रहता है तो साड़े आड़ बज़े से सभी को यहां से बाहर निकालना इस्टार्ट कर देते हैं और नो बज़े तक इसे क्लोज कर दिया जाता है वापस से मैं एक बार आप लोगों को टाइमिंग और यहां का टिकट प्राइज बता देता हूँ स्टार्टिंग में तो मैंने बताया ही है पर अगर आप लोगों ने वीडियो बखा के देखा होगा तो वापस से बता देता हूँ आप लोगों को सुभे का जो टाइमिंग है 6 बज़े से लेकर 11 बज़े तक उसके बाद 11 बज़े क्लोज कर दिया जाता है एक बज़े तक ये क्लोज रहता है वापस एक बज़े स्टार्ट होता है और रात के 9 बज़े तक ये ओपन रहता है इसी समय आप इसके अंदर आ सकेंगे टिकट प्राइज डेली इसका 20 रुपीज है विकेंड में 30 रुपीज है टिकट बारा साल से कम उमर के बच्चों का नहीं है बारा साल से पलस के सभी लोगों के लिए टिकट यहाँ पर लगता है मंडे के दिन इस लोकेशन पर ना आईएगा तो दोनों ही समय को इंज़ाई करने के लिए आप आईए साम को 4 बजे 5 बजे आपको दिन का भी देखने के लिए मिलेगा और रात को भी देखने के लिए मिलेगा काफी बढ़ी हैं यहाँ का भी उतो आप आईए दोनों ही समय को इंज़ाई करिए यहाँ पर देखे जब लाइट चालू होता है तो कुछ इस तरीके से इस पार्क का वियू रहने वाला है वही जब मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं अगर आप अपने चोटे बच्चों को लेकर आते हैं तो उनके ओपर थोड़ा सा ध्यान रखें नजर रखें क्या होता है वो जाकर जो यहा यहां पर आए विजिट करें आप यहां पर गंदगी न करें उससे आपको भी तकलीफ होगा और यहां पर जो भी आएगा उसे भी तकलीफ होगा और इस पार्क का भी नाम खराब होगा इतना बढ़िया इसे बनाया गया हमारे इंडिया में महराश्टरा में थाने में तो इस पार्क को काफी साब सुतरा रखें, यहां पर हॉस्किपिंग वाले तो ध्यान रखते ही हैं, यहां के स्टाप ध्यान रखते हैं, पर आप भी अगर आते हैं, तो आपकी भी जिम्मेदारी है प्यारे दोस्तों, कि यहां पर पार्क में साब सफाई का ध्यान रखें, कोई आइड चालो होने के बाद काफी बढ़ियां ये पार्क लगता है तो आप देखिए काफी आपको यहां पर मज़ा आने वाला है अगर आप यहां के नियर के हैं तो यहां पर आप जरूर विजिट करें या कहीं आप दूर से देख रहे हैं इस वीडियो के मारधिम से आप दे सेलिफी खिषते हुए पॉइंट को विजिट करते हुए आपको दिखेंगे ऐसे लोकेशन पे आके बच्चे भी खुस होते हैं बड़े भी खुस होते हैं काफी जादा इंज्वाइ सभी करते हैं प्यारे दोस्तों आप यहां पर भी देखिए छोटे बच्चे काफी कर सकेंगे अगर आपको चलाना आता है इसे सीखने के लिए साइद इसकी भी कोई कलास होती है प्यारे दोस्तों क्योंकि मैं यहां पर देख रहा था एक कोच थे जो यहां पर बच्चों को सिखा रहे थे यह देखिए कुछ इस तरीके से यहां पर बच्चे लोग सीख रह था यहां पर यह सभी में देखता हुआ तो आप भी आई यह हो सकता है कोई ना कोई ऐसा ट्रेनिंग करता हुआ आपको दिख जाएगा तो आप भी देख सकेंगे दोस्तों अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीस मेरे एटूब चैनल को कर दें शेयर कर दें आपका कुछ भी सुझा हो है तो कमेंट करें प्लीस आप लोग अपना सपोर्ट करें मैं कुछ इस तरीके से टूरिस्ट पॉइंट स्वापिंग मॉल स्वापिंग मार्केट का वीडियो बनाकर अपलोड कर रहा हूं अगर आप लोगों ने सपोर्ट क वहाँ पर भी काफी बढ़ियां बढ़ियां आफर चलते रहता है उस आफर का मैं डीटियल के साथ वीडियो बना कर आप लोगों के लिए अपलोड कर सकूँ इसलिए आप लोगों का सपोर्ट चाहिए प्यारे दोस्तों जब तक आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे अच्छे से वीडियो बनाने के लिए नहीं मिलेगा तो इसलिए कुछ इस तरीके से पार्क हो गया स्वापिंग मार्किट के बाहर से स्वापिंग मॉल के बाहर बाहर से मैं वीडियो बना कर आप लोगों तक पहुच रहा हूँ तो अगर ये वीडियो आप लोगों तक पहुश रहा है तो प्लीज इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें Sport के Relative यहाँ पर दो पॉइंट बनाये गए हैं जिसमें से एक है टेनिस ग्राउंड और एक है बास्कीट बोल ग्राउंड यह देखी यह चोटा सा बच्चा यहाँ पर बास्कीट बोल खेलता हुआ तो दो पॉइंट यहाँ पर स्पोर्ट की बेर रिलेटिव है जो की काफी बढ़िया है एक यहाँ पर और होना चाहिए तक क्रिक्ट की रिलेटिव और भी काफी जादा मज़ा आता इस बच्चे को देखिए पहरे दोस्तो कितना ज़्यादा यह यहाँ पर इंजॉय कर रहा है तो आप भी अपने बच्चों को लाकर इस ग्राउंड में इंजॉय करा सकते हैं यहां पर देखिये यह tennis का ground है जो भी आपको खेलना है यहां पर enjoy कर सकेंगे जब रात होने के बाद light चालू होता है तो पेड़ पदों के बीच में यहां पर light लगाया गया है जो कि काफी बढ़िया लगता है यह main gate के पास से यहां पर कुछी इस तरीके से बनाये गया काफी सनाटा अंदर दिख रहा था तो अंदर तक तो मैं नहीं गया पर यह देखिये और जब मैं बाहर की तरफ आया तो अंदर जाने के लिए जो यहां पर टिकेट मिल रहा था वो close हो गया था और बहुत से लोग यहां पर कड़े हुए थे मैं करीब 8 बजे के आसपास यहां से बाहर निकला तो देखे यह बोर लगा दिया गया था अभी अंदर नहीं जाने दे रहे थे क्योंकि 9 बजे यह close हो जाता है तो साड़े 8 बजे जो अंदर रहते उन्हें बाहर करना start कर देते हैं तो 8 बज चुका था तो इसलिए अभी अंदर नहीं जाने दे रहे थे यह प पत्रू पार्क सिटी तो इसी के अंदर वो पार्क बनाएगा है जहां पर आप जाकर काफे ज्यादा इंजॉय कर सकेंगे इस लोकेशन पर आप एकदम एजली पहुच सकते हैं अगर आप गूगल मैप का इस्तिमाल करेंगे गूगल मैप में टाइप करिए ग्राइन सेंट